हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 3 अप्रैल 2019 और यह हमारी 118वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, आइकॉन में हमने एक क्वेश्चन दिया है जिसको आप सॉल्व करें और उसमें आंसर टिक करें। ऐसा करने से आपको अपनी प्रिपरेशन का पता चले। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर, किस खिलाड़ी ने आईपीएल 2018 में पहली हैट्रिक ली है? तो इसका सही ऑप्शन है सैम करन। सैम करन ने आईपीएल 2018 में पहली हैट्रिक ली है। इन्होंने आईपीएल की 18वीं हैट्रिक ली है। आपको बता दें यह पंजाब की टीम से खेलते हैं और इन्होंने हाल ही में दिल्ली के खिलाफ हैट्रिक ली है। दोस्तों आपको बता दें ये छोटे-छोटे क्वेश्चन जिन पर हम ध्यान नहीं देते हैं वही एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसे कि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, 2018 में पहली हैट्रिक सैम करन ने ली है आईपीएल में। तो इतना आपको इस आईपीएल 2018 के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का सदस्य बना है? तो इसका सही ऑप्शन है बोलिविया। हाल ही में बोलिविया अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का सदस्य बना है। हाल ही में हमारे राष्ट्रपति बोलिविया की यात्रा पर गए हैं, जहां पर बोलिविया ने अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के फ्रेमवर्क पर हस्ताक्षर किए हैं। दोस्तों अब ये बोलिविया ने अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन के सदस्य बना है, तो आपको इसके बारे में बता दें, अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन को आईएसए के नाम से जानते हैं, यानी इंटरनेशनल सोलर अलायंस। भारत और फ्रांस ने मिलकर 2015 में इसकी शुरुआत की थी। आईएसए का हेडक्वार्टर गुरुग्राम हरियाणा में है। आपको आईएसए की मुख्य उद्देश्य बता दें, इसका मुख्य उद्देश्य ऊर्जा प्राप्त देशों के एकजुट कर सौर ऊर्जा उत्पादन को बढ़ाना है। तो इसी में हाल ही में बोलिविया देश भी शामिल किया गया है। तो इतना आपको आईएसए के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य की कंदामल हल्दी को जीआई टैग दिया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है ओडिशा। हाल ही में ओडिशा की कंदामल हल्दी को जीआई टैग दिया गया है। यह हल्दी स्वास्थ्य को बहुत उपयोगी होती है। दोस्तों अब ये जीआई टैग दिया गया है, आपको इसके बारे में बता दें, जीआई का फुल फॉर्म जियोग्राफिकल इंडिकेशन होता है और यह टैग हर 10 वर्षों में दिया जाता है, यानी 10 वर्षों के लिए यह वैध होता है। आपको बता दें किसी विशेष स्पेशल स्थान पर जो चीज़ पाई जाती है उसके लिए यह जीआई टैग दिया जाता है। दार्जिलिंग की चाय, तिरुपति लड्डू, केरल के मरियूर गुड़, कर्नाटक की सिरसी सुपारी, तमिलनाडु की इरोड हल्दी और इंदौर के चमड़े के खिलौने, इन सभी को जीआई टैग दिया गया है।
दोस्तों, अब बात आई है ओडिशा की, तो आपको ओडिशा के बारे में बता दें, मैप में ये जगह ओडिशा को दर्शाती है। ओडिशा की स्थापना 1 अप्रैल 1936 में की गई थी। गवर्नर है गणेशी लाल, मुख्यमंत्री हैं नवीन पटनायक और उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर। तो इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गूगल इंडिया के हेड कौन हैं जिन्होंने हाल ही में इस्तीफा दिया है? तो इसका सही ऑप्शन है राजन आनंदन। गूगल इंडिया के हेड हैं राजन आनंदन और इन्होंने हाल ही में इस्तीफा की घोषणा की है। ये गूगल के साउथ ईस्ट एशिया और इंडिया के वाइस प्रेसिडेंट हैं और इसी महीने ये अपना पद छोड़ देंगे। ये अब venture fund company Sequoia Capital join करेंगे। आपको बता दें, इनकी जगह गूगल इंडिया के अंतरिम हेड हो गए विकास अग्निहोत्री। तो इत-, इतना आपको इनके बारे में याद रखना है। दोस्तों, अब बात आई है गूगल की, तो आपको इसके बारे में बता दें, गूगल की स्थापना 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे में की गई थी। फाउंडर हैं लॉरी पेज और सर्जी ब्रिन। गूगल का हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है और गूगल के सीईओ हैं सुंदर पिचाई। तो इतना आपको गूगल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार किस जिले में कुपोषण से सबसे ज़्यादा बच्चे मरते हैं? तो इसका सही ऑप्शन है श्योपुर। हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार श्योपुर जिले में कुपोषण से सबसे ज़्यादा बच्चों की मौत होती है। देश में 1000 बच्चों पर बावन है, वहीं अकेले श्योपुर में यह आंकड़ा अंठानवे पर है। यानी श्योपुर में प्रति 1000 बच्चों में अंठानवे बच्चे कुपोषण से अपना दम तोड़ देते हैं। दोस्तों, अब बात आई है श्योपुर की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट श्योपुर के बारे में बता दें। चंबल संभाग का एक जिला है श्योपुर। muraina से उन्नीस सौ अंठानवे में अलग करके श्योपुर जिला बनाया गया। काकता जलाशय श्योपुर में ही स्थित है। कूनो वन्य जीव अभ्यारण्य श्योपुर में स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको श्योपुर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में भारत विकास परिषद का शपथ विधि समारोह आयोजित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है रतलाम। हाल ही में रतलाम में भारत विकास परिषद का शपथ विधि समारोह आयोजित किया गया है। भारत विकास परिषद के जो नए सदस्य हैं उन्हें पदभार दिया जाएगा और साथ ही शपथ ग्रहण समारोह भी रखा गया था। दोस्तों, अब बात आई है रतलाम की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको रतलाम के बारे में बता दें। उज्जैन संभाग का एक जिला है रतलाम। अठारह सौ उनतीस में कैप्टन बॉथविक द्वारा स्थापित किया गया था। MadhyaPradesh में सर्वाधिक अंगूर पैदावार करने वाला जिला है रतलाम। सैलाना, जहां खरमोर पक्षी संरक्षण अभ्यारण्य है, यह भी रतलाम में स्थित है। और प्रसिद्ध हुसैन टेकरी जो रतलाम के जवारा में है, तो यह रतलाम में ही स्थित है। तो दोस्तों, इतना आपको रतलाम के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले में विशेष मेडिकल बोर्ड लगाया जाएगा? तो इसका सही ऑप्शन है मुरैना। मुरैना में 8, 9 और 10 अप्रैल को विशेष मेडिकल बोर्ड लगाया जाएगा। इस बोर्ड में चुनाव ड्यूटी करने वाले कर्मचारियों का परीक्षण किया जाएगा। अगर कोई अस्वस्थ मिलता है तो उसे चुनाव ड्यूटी से मुक्त कर देंगे। दोस्तों अब बात आई है मुरैना की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको मुरैना के बारे में बता दें। चंबल संभाग का एक जिला है मुरैना। नागाजी का मेला मुरैना में ही लगता है। बानमौर औद्योगिक केंद्र मुरैना में स्थित है। लीखीराज गुफाएं मुरैना में ही हैं। चंबल राष्ट्रीय उद्यान मुरैना में स्थित है। पहाड़गढ़ जहां गुफाएं हैं वह भी मुरैना में ही स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको मुरैना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में पहली बार विजी ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट खेला गया है? तो इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। हाल ही में ग्वालियर में पहली बार विजी ट्रॉफी क्रिकेट टूर्नामेंट खेला गया है। यह ट्रॉफी बीसीसीआई और ग्वालियर क्रिकेट डिवीजन के सहयोग से ग्वालियर में आयोजित की गई थी। इस ट्रॉफी का आयोजन MadhyaPradesh में पहली बार किया गया था। इसके मैचों का आयोजन एटीएम यूनिवर्सिटी ग्वालियर में किया गया था, जो हाल ही में समापन हुआ है इस ट्रॉफी का। दोस्तों अब बात आई है ग्वालियर की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको ग्वालियर के बारे में बता दें। 8वीं शताब्दी में सूरज सेन द्वारा स्थापित किया गया था ग्वालियर। ग्वालियर के किले को जिब्राल्टर ऑफ इंडिया कहा जाता है। तानसेन समाधि, जयविलास पैलेस, गुजरी महल, मान मंदिर, मोती महल, ये सभी ग्वालियर में ही स्थित हैं। भारत का पहला शारीरिक परीक्षण केंद्र जिसे लक्ष्मीबाई के नाम से जाना जाता है, यह ग्वालियर में ही स्थित है। रूप सिंह स्टेडियम भी ग्वालियर में ही स्थित है। तो दोस्तों इतना आपको ग्वालियर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किन जिलों में ओपन जिम शुरू किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सागर, सतना, देवास। इन तीनों जिलों में हाल ही में ओपन जिम शुरू किया गया है। खेल और युवा कल्याण विभाग द्वारा इन तीनों जिलों में 10 लाख रुपए की राशि से ओपन जिम बनवाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस भारतीय खिलाड़ी को स्क्वैश वर्ल्ड रैंकिंग में 10वां स्थान मिला है? तो इसका सही ऑप्शन है सौरभ घोषाल। हाल ही में सौरभ घोषाल को स्क्वैश वर्ल्ड रैंकिंग में 10वां स्थान मिला है। हाल ही में मेंस प्रोफेशनल स्क्वैश एसोसिएशन ने वर्ल्ड रैंकिंग जारी की है, जिसमें भारत के सौरभ घोषाल को 10वां स्थान प्राप्त हुआ है। आपको बता दें इसमें पहले स्थान पर मिस्र के अली फराग हैं। तो इतना आपको इस रैंकिंग के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब विश्व आत्मकेंद्रित जागरूकता दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 2 अप्रैल। हाल ही में 2 अप्रैल को विश्व आत्मकेंद्रित जागरूकता दिवस मनाया गया है। इसे हम इंग्लिश में वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे कहते हैं। इस दिवस की शुरुआत यूनाइटेड नेशन और उसके सदस्यों द्वारा की गई थी।
ये इस दिवस पर ऑटिज्म स्पेक्ट्रम विकार से पीड़ित लोगों के लिए जागरूकता फैलाती हैं, अवेयरनेस फैलाती हैं। इस दिवस की शुरुआत 2007 में की गई थी। 2019 में इस दिवस की थीम है असिस्टिव टेक्नोलॉजीज एक्टिव पार्टिसिपेशन। एक बार फिर आपको बता दें, 2019 में वर्ल्ड ऑटिज्म अवेयरनेस डे की थीम है असिस्टिव टेक्नोलॉजीज एक्टिव पार्टिसिपेशन। तो इतना आपको इस दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंध्र केसरी के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका सही ऑप्शन है टी प्रकाशम। टी प्रकाशम को आंध्र केसरी के नाम से जाना जाता है। दोस्तों कुछ और स्क्रीन पर आपको नाम दिख रहे होंगे, इनके बारे में भी बता दें। श्री कृष्ण सिंह को बिहार केसरी के नाम से जाना जाता है। आशुतोष मुखर्जी को बंगाल केसरी के नाम से जाना जाता है। लाला लाजपत राय जी को पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। तो इन चारों के बारे में आपको इतना याद रखना है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कल हम आपके साथ फिर हाजिर होंगे। दोस्तों आपको जो क्वेश्चन मैंने आइकॉन में दिया है उसको भी आप सॉल्व जरूर करें और हमें आंसर दें। तो आज के लिए बस इतना ही। Have a nice day.